Guys, I am Shashank and welcome to Shashank study circle. तो आज हम फिर से प्रेजेंट हैं क्लास नाइन की एक और वीडियो को लेकर, जिसमें कि आज हम अठारह दशमलव एक चैप्टर का नौ से लेकर सोलह तक का क्वेश्चनों का सॉल्यूशन करेंगे। तो इसके पिछले ही मैंने पहले पार्ट की वीडियो में मैंने क्वेश्चन नंबर वन से लेकर आठ तक का सॉल्यूशन कर दिया है। तो यदि आपने नहीं देखा है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक आपको मिल जाएगी, आप जाकर वहाँ से देख सकते हैं, और नहीं तो आपको इंड स्क्रीन पर आपको जो वीडियो है वो मिल जाएगी। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, और प्लीज़ नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। तो चलिए क्वेश्चन नंबर नाइन कहता है कि यदि किसी गोले की त्रिज्या क्या है दुगनी कर दी जाए, क्या कर दी जाए, दुगनी कर दी जाए, तो उसका कहता है कि घनफल कितना गुना हो जाएगा। यहाँ देखिए घनफल का मतलब जो तात्पर्य होता है वो आयतन से होता है। क्या चीज़ होता है, आयतन से होता है। तो आपको क्या करना है कि उसको ज्ञात करना है। चलिए तो सबसे पहले हम गोले का आयतन लिखेंगे। क्या लिखेंगे, गोले का आयतन। क्या है गोले का आयतन, क्यों लिखेंगे, क्योंकि सबसे पहले है क्या कहता है कि गोले की त्रिज्या दुगनी कर दी जाए, यानी कोई ऐसा कंडीशन है जिसमें कि क्या है कि त्रिज्या को दुगना नहीं किया गया है। तो आयतन बराबर क्या लिखते हैं, चार बटा तीन पाई आर क्यू। ठीक है, चार बटा तीन पाई आर क्यू हो गया। अब नया जो गोला है, ठीक है, नए गोले की त्रिज्या, नए गोले की त्रिज्या, यहाँ देखिए ऊपर के क्वेश्चन में जो त्रिज्या थी वो आर थी, तब आर क्यू था। नई त्रिज्या कहता है टू आर, ठीक है, दुगना है। अब इसका आयतन निकालते हैं, ठीक है, क्या निकालते हैं, आयतन, घनफल यानी आयतन। तो हो जाएगा चार बटा तीन, तीन पाई आर की जगह कितना, टू are का होल क्यू, तो कितना हो जाएगा चार बटा तीन पाई दो का क्यू आठ आर का क्यू। तो कहता है कि घनफल कितना गुना, तो ऐसे ही देख लीजिए आर था ये आठ हो गया, तो कितना गुना आंसर हो जाएगा, आठ गुना। तो यही आपको क्या है आंसर है। तो ये था आपका क्वेश्चन नंबर नाइन। चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर टेन में। चलिए क्वेश्चन नंबर टेन कहता है कि एक अर्धगोले कटोरे की आंतरिक त्रिज्या यानी जो आर बराबर है वो कहता है कि छः सेंटीमीटर है। इसका क्या है कि आपको कहता है कि पृष्ठ क्षेत्रफल क्या करना है, आपको ज्ञात करना है। तो क्या है पृष्ठ क्षेत्रफल ज्ञात करना है, तो चलिए यानी दिया है आर बराबर कितना छः सेंटीमीटर। तो कहता है कि आंतरिक पृष्ठ क्षेत्रफल क्या है आप ज्ञात कीजिए। चलिए तो डायरेक्ट हम इसका क्या है कि पृष्ठीय क्षेत्रफल निकालते हैं। पृष्ठ क्षेत्रफल तो जानते हैं पृष्ठ क्षेत्रफल क्या होता है, टू पाई आर स्क्वायर. चलिए आंतरिक है तो दो गुने पाई का मान तीन दशमलव एक चार का लेने, आर का मान आपका छः दिया हुआ है तो छः गुना छः करेंगे तो बहत्तर गुने तीन दशमलव एक चार आएगा। तो आप कीजिएगा तो आएगा दो सौ छब्बीस दशमलव जीरो आठ सेंटीमीटर स्क्वायर। तो यही था आपका क्वेश्चन नंबर दस का आंसर। काफ़ी सिंपल है, काफ़ी आसान है। तो चलिए वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए जिनको भी इस वीडियो की क्या है ज़रूरत है। तो चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर इलेवन में।
चलिए क्वेश्चन नंबर इलेवन कहता है कि एक एक अर्धगोलीय कटोरे का आंतरिक व्यास यानी जो डी बराबर दिया है इक्कीस सेंटीमीटर है, तो आर कितना हो जाएगा, इक्कीस बटा टू सेंटीमीटर हो जाएगा। तो कहता है कि कटोरे की क्या है, आपको धारिता ज्ञात करनी है। तो कटोरे की धारिता यानी लिख देंगे कटोरे की धारिता या आयतन, कटोरे की धारिता यानी आयतन ज्ञात करना है, तो direct two by three pi R का क्यू, ठीक है। टू बटा थ्री हमने क्यों लिया, क्योंकि यहाँ पर हमारा क्या दिया हुआ था, आपका व्यास दिया हुआ था। चलिए तो two by three pi R cube हो गया, तो हो जाएगा कितना, और ऊपर से क्या है, अर्धगोलीय कटोरा है, ठीक है। चलिए तो हो गया, और ऊपर से हमको धारिता यानी आयतन ज्ञात करना था, पृष्ठीय क्षेत्रफल तो था नहीं कि टू लेके काम चला लेते हैं, तो टू बाई थ्री पाई का मान कुछ दिया नहीं है तो बाईस बटा सात, आर का मान इक्कीस बटा दो गुने इक्कीस बटा दो। चलिए दो से दो खत्म, ठीक है, तीन सते इक्कीस, सात से सात खत्म, दो से क्या है कटने तो ग्यारह, यानी आ जाए कितना इक्कीस गुने ग्यारह, इक्कीस गुने ग्यारह, ओ सॉरी तीन है ना, तीन बार लेना है, तो इक्कीस बटा दो एक बार और लेना पड़ेगा ना, गुने इक्कीस बटा नीचे कितना दो। चलिए तो इसको आप गुना कीजिए तो आएगा अड़तालीस सौ इक्यावन बटा दो, ठीक है, अड़तालीस सौ इक्यावन बटा दो, इसको भाग देकर करें तो आएगा चौबीस सौ पच्चीस दशमलव पाँच सेंटीमीटर क्यूब, यही आपका आंसर हो जाएगा। तो ये था आपका क्वेश्चन नंबर इलेवन। तो चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व में। यदि आपको कोई वीडियो समझ में नहीं आता है या फिर कोई क्वेश्चन आपको थोड़ा प्रॉब्लम है तो नीचे कमेंट करें या फिर आप व्हाट्सअप करें हमारे दिए गए नीचे नंबर पर। चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व और थर्टीन का जो क्वेश्चन है ये कॉम्पिटेटिव में पूछा जाने वाला प्रश्न है। ऐसे प्रश्न आपको बहुत सारे कॉम्पिटेटिव एग्जाम बैंक में, एसएससी, रेलवे वगैरह में आपको मिल जाएंगे, तो बहुत ही आसान है, तो आप बना सकते हैं। तो कहता है कि तीन सेंटीमीटर त्रिज्या वाले एक ठोस गोले के पदार्थ को गलाकर एक सेंटीमीटर त्रिज्या वाले कितने ठोस गोले बनाए जा सकते हैं। तो ठीक है, डायरेक्ट हम क्या लिखेंगे, गोलियों की संख्या, क्या लिखेंगे, गोलियों की संख्या। अब क्या है कि बड़े वाले ठोस गोले के आयतन में क्या करते हैं, नीचे वाले ठोस गोले के आयतन को क्या करते हैं, भाग देते हैं। तो हो गया फोर बटा थ्री, यहाँ देखिए तीन का क्यू, क्योंकि तीन है, तीन सेंटीमीटर दिया हुआ त्रिज्या, नीचे वाला एक है तो फोर बाय थ्री से फोर बाय थ्री पाई कट जाएगा, तीन का क्यू सत्ताईस बटा एक यानी सत्ताईस। या आप डायरेक्ट कर सकते थे। ऐसे प्रश्नों में क्या करना है, यदि आपको ट्रिक से बनाना है, किससे बनाना है, ट्रिक से बनाना है, तो जब ऐसा प्रश्न आ जाए कि गोलियों को गलाकर कितना गोली बनेगा, तो बस ऊपर वाले का क्यू बटा नीचे वाले छोटे वाले का क्यू कर दीजिए, आपका जो आएगा जो आंसर आ जाएगा। तो ये आपका ट्रिक था। क्वेश्चन नंबर तेरह देखें तो वैसा ही प्रश्न इसमें सिर्फ कहता है कि एक सेंटीमीटर त्रिज्या वाले ठोस गोले को गलाकर जीरो पॉइंट वन सेंटीमीटर वाले कितने गोले बनाए जा सकते हैं।
तो यहाँ भी लिखेंगे गोलियों की संख्या, क्या लिखेंगे, गोलियों की संख्या। तो गोलियों की संख्या कितना, एक का क्यू बटा जीरो पॉइंट वन का क्यू, क्योंकि फोर बाई थ्री पाई से फोर बाई थ्री पाई कट जाएगा तो कितना हो जाएगा, एक बटा एक बटा एक हज़ार आ जाएगा। ठीक है, इसको कीजिएगा तो, तो चलिए हज़ार ऊपर चला जाएगा तो एक हज़ार बटा एक तो बराबर कितना, एक हज़ार गोलियाँ। ठीक है, एक हज़ार गोलियाँ। तो ऑप्शन आपका डी नंबर क्या है, सही है। तो या आप चाहें तो इसको फॉर्मूला पर रखकर भी क्या कर सकते हैं, बना सकते हैं। तो यह था आपका क्वेश्चन नंबर बारह और तेरह का सॉल्यूशन। तो चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर चौदह में। चलिए क्वेश्चन नंबर चौदह कहता है कि आर आर त्रिज्या के किसी गोले को आयतन उस लंब वृत्तीय बेलन के आयतन के बराबर है जिसके आधार की त्रिज्या आर है और लंबाई व्यास की दो बटा तीन गुनी है, तो आर और बड़ी आर के बीच निम्न में कौन सा संबंध है। तो चलिए आर त्रिज्या वाले गोले का आयतन, तो गोले का आयतन क्या होता है, चार पाई आर का क्यू, और लंब वृत्तीय बेलन का आयतन क्या होता है हम जानते हैं, पाई आर का क्यू। ठीक है, पाई आर का क्यू। लेकिन यहाँ एक कंडीशन है कि कहता है दो बटा तीन गुनी है, तो दो बटा तीन से हमको क्या करना पड़ेगा, गुना करना पड़ेगा। और कहता है कि जी देखिए ध्यान से कि उस लंब वृत्तीय बेलन के आयतन जिसके आधार की त्रिज्या आर है और क्या है कि लंबाई व्यास की दो बटा तीन गुनी है। ठीक है, लंबाई क्या है, व्यास की क्या है, दो बटा तीन गुनी है। तो आर और आर के बीच आपको क्या करना है कि संबंध आपको ज्ञात करने कि संबंध कैसा है, संबंध सही है या क्या है, संबंध सही नहीं है, तो वो आपको क्या करना है, देखना है। और देखिए तीन ये हो जाए कितना, तो आर कितना हो जाएगा, टू are हो जाएगा ना, व्यास की दो बटा तीन गुनी है यानी दुगनी है, तो यह क्या है, आर बराबर कितना, टू are हो जाएगा। चलिए तो हो गया फोर पाई आर का क्या है, आर का क्यू। ठीक है, यहाँ देखें तो कितना हो जाएगा, इधर दो दूनी चार पाई आर का क्यू, ओ सॉरी यहाँ का आयतन तो गोले का आयतन चार बटा तीन पाई आर क्यू होता है ना। चलिए तो इधर चार बटा तीन पाई आर का क्यू हो जाएगा। चलिए तो अब देखिए ध्यान से क्या होगा कि फोर बाई थ्री से फोर बाई थ्री खत्म, पाई से पाई खत्म, तो आर क्यू बराबर आर क्यू बचेगा। ठीक है, आर क्यू से क्या बचेगा, सिर्फ आर क्यू बचेगा। तो अब देखिए क्या होगा कि यदि इसका क्यू क्यू क्या है कि अगर दोनों को हटा लें तो क्यू से क्यू क्या होगा, पावर से पावर तो खत्म, तो बच गया क्या, कैपिटल आर बराबर क्या, स्मॉल are, या कह सकते हैं कि स्मॉल are बराबर कैपिटल आर कह सकते हैं। तो ये देखिए ऑप्शन नंबर आपका सी क्या है यहाँ पर सही है। ठीक है, तो ध्यान से इस प्रश्न को समझिएगा, कुछ ज़्यादा कहता नहीं है, सीधा कहता था कि आर सेंटीमीटर त्रिज्या वाले गोले का आयतन, तो गोले का आयतन चार बटा तीन पाई आर क्यू, उस लंबवृत्तीय बेलन के आयतन की क्या है बराबर, तो लंबवृत्तीय बेलन का आयतन क्या होता है हम जानते हैं कि पाई आर का क्यू। तो कहता है, चलिए सॉरी यहाँ पर स्क्वायर होगा। चलिए अब देखिए ध्यान दीजिए कि आपको लगा कि यहाँ हमने टू आर क्या किया है, ठीक है, प्रश्न में आपको टू are समझ में, तो जानते हैं कि बेलन का आयतन जो होता है पाई आर स्क्वायर एच होता है, ठीक है, तो पाई तो चलिए यहाँ हमने रख लिया, ठीक है, आर स्क्वायर को हमने क्या किया, आर स्क्वायर रख लिया। अब जो एच है, एच कहाँ गया, ठीक है, एच भी तो चाहिए। तो जब जान रहे हैं कि इसकी जो त्रिज्या है वो आर जो व्यास की दो बटा तीन गुनी है, तो जो एच हो जाएगा वो कितना हो जाएगा, टू are हो जाएगा, यानी क्या हो जाएगा कि जो त्रिज्या है उसकी दुगनी, ठीक है, तो टू are, तो इसी कारण टू are, देखिए आर स्क्वायर से आर स्क्वायर गुना हुआ, आर गुना हुआ तो आर क्यू हो जाएगा, दो बटा तीन में दो गुना हुआ तो दो दूनी चार बटा तीन आ गया, पाई आ गया आपका, इसी कारण चार बटा तीन पाई से चार बटा तीन पाई खत्म हो गया, तो आर क्यू बराबर आर क्यू बच गया, तो आर बराबर आर हो गया, ठीक है। तो इस कंडीशन को आपको क्या करना है, थोड़ा समझना हो सकता है आपको समझ नहीं हो, लेकिन अब हम जान रहे हैं कि आपको जो प्रॉब्लम था वो क्या हो गया, क्लियर हो गया। तो चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर पंद्रह में। चलिए क्वेश्चन नंबर पंद्रह कहता है कि पीतल के बने हुए गोलीय शॉटपुट का व्यास यानी डी बराबर कितना दिया, चौदह सेंटीमीटर, तो आर बराबर कितना, चौदह बटा दो यानी कितना, सात सेंटीमीटर। तो कहता है उसका पृष्ठीय क्षेत्रफल, तो क्या हम सबसे पहले क्या है पृष्ठीय क्षेत्रफल निकालेंगे। तो पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या होता है गोले का, चार पाई आर स्क्वायर, तो चार गुने बाईस बटा सात, आर का मान सात गुने सात, सात से सात खत्म, तो बाईस चौका अट्ठासी सत्ते कितना, छः सौ सोलह सेंटीमीटर स्क्वायर। दूसरा चीज आपको कहता है क्या कि आयतन ज्ञात कीजिए, क्या कीजिए, आयतन ज्ञात कीजिए। तो आयतन बराबर क्या होता है, चार बटा तीन पाई आर का क्यू, तो हो गया कितना, चार बटा तीन पाई का मान बाईस बटे सात, आर का मान सात गुने सात गुने सात, तो सात से सात क्या है खत्म, तो इसको गुना करें तो आएगा आपको तैंतालीस सौ बारह बटा तीन यानी कितना, चौदह सौ सैंतीस दशमलव तीन सेंटीमीटर क्यूब। तो ये था आपका क्वेश्चन नंबर पंद्रह। तो चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर सोलह में। चलिए क्वेश्चन नंबर सोलह कहता है कि चार दशमलव तीन सेंटीमीटर की त्रिज्या वाले गोले का आयतन और पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात करना है, ठीक है, त्रिज्या दी हुई है, तो सबसे पहले क्या है हमको आयतन ज्ञात करना है, तो आयतन निकाल लेते हैं। आयतन कितना हो जाएगा, चार बटा तीन पाई आर का क्यू, तो चार बटा तीन गुने बाईस बटे सात, आर का मान कितना, चार दशमलव तीन गुने चार दशमलव तीन गुने चार दशमलव तीन। चलिए अब इसको क्या है आपको पूरा को गुना कर देना है, जो आएगा जो आपका आंसर हो जाएगा। तो चलिए इसका आंसर लिखते हैं।
चलिए तो ऊपर वाले सभी को आप जब गुना करेंगे तो आएगा आपको सिक्स नाइन नाइन थ्री, नीचे आप गुना कीजिए तो तीन सौ इक्कीस, इसको आप काटें तो आएगा तीन सौ इकतीस, तीन, तीन सौ तैंतीस, तो इसका आंसर कितना हो जाएगा तीन सौ तैंतीस सेंटीमीटर क्यूब। चलिए अब दूसरा कहता है इसका पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात करना, ठीक है, पृष्ठीय क्षेत्रफल तो कितना होता है चार पाई आर का स्क्वायर, यानी चार गुने बाईस बटे सात गुने चार दशमलव तीन गुने चार दशमलव तीन आता है। तो चलिए इसका देखते हैं कितना होगा इसका आंसर। तो जब आप इसको गुना करेंगे तो आएगा आपका आंसर सोलह सौ पंद्रह दशमलव चार बटा सात, ठीक है, सोलह सौ कितना पंद्रह दशमलव चार। चलिए इसको जब आप काटेंगे तो आएगा दो सौ बत्तीस दशमलव दो, कितना आएगा दो सौ बत्तीस दशमलव दो। तो यही आपको क्या नीचे लिख देंगे दो सौ बत्तीस दशमलव दो सेंटीमीटर स्क्वायर, यही आपको क्या है आंसर है। तो ये था आपका क्वेश्चन नंबर सोलह तक का सॉल्यूशन। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।